प्रप्रप्राइब देटेल शूर नाम करण में अभी तक हमने नेलवनी की लाइफ में कई सारे ट्विस्ट और टन्स विटनेस किये हैं और अब आखिरकार वो पल आ गये हैं जब इन दोनों की लड़ाई जगडे खत्म होकर एक नई शुरुबात होने जा रही है पर आखिरकार दोनों के ही बीच कहानी हो गई है अच्छी खासी स्मूर्थ जी हां बता दें आपको कि अब कहानी में पिछले एपिसोड के बाद तो जैसे मसदार ट्विस्ट एक कहानी भड़ती जाने वाली होगी जहां आप कहानी में कैसे नजर आने वाले है नील और अवनी और भी ज़्यादा पास और आकर कारे दोनों के ही रिष्टे को मिलेगे एक नहीं पहचा और होगा एक नया सा नाम करेंट ये भी देखने वाले हैं लेकिन अब इसके साथ ही बता दें कि क्योंकि ये सीरिल की दुनिया है और यहां कुछ भी हो सकता है तो बता दे क्या वो होने वाला है कुछ ऐसा ही इसको देखकर आप भी चौक जाएंगे और दंग रह जाएंग जो बताते हैं आप को कि आने वाले कहानी में नया ट्विस्ट डालने के दिनील की गल्फिर्ण आने वाली है उसके बाद कहानी कि ऐसे होती चलिजगी बहुत ये मिजदार और कहां से भराही गल्फिर्ण आई होगी ये देखना जहां हो जाएगा कहानी के अंदर बहुत ही जादा दल्चस्प तो भही दूसरी तरफ अब ये भी देखने में आने वाला है मज़ा कि भही नील का रियाक्शन अब अपनी एक्स गल्फिंट को देख कर क्या कुछ हो पाता है क्या नील खोश हो जाएगा या फिर अब शारी शुदा हो चुका है नील तो इस वज़े से अपनी एक्स गल्फिंट को एग्नोर कर देगा और अपनी अपनी का भला क्या होने वाला है वाले सब देखने में आने वाला है बहुत ही ज़्यादा मसा तो जल्दी सब share किज़्े हैं अपने excitement की आप इतना ज़दा excited है नील की sex girlfriend को देखने के लिए और सारग ही कहानी में से रहा है था फेलाने वाली को देखने के लिए भी तो share किज़्े हैं अपने views अपने comments के तुरू और साथी सब्सक्राइब कीजिया मारा चानल टॉपनुस जस्ट फर यू टॉपनुस से आज था की रिपोट